इस tutorial में हम AP सीरीज़ का ये एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग सम सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन क्या कहता है, find the sum of first 24 terms of the list of numbers whose nth term is given by this formula. देखो वो कह रहा है कि ये एक फॉर्मूला है, ठीक है, और इसको यूज़ करके आप एक लिस्ट ऑफ नंबर्स जनरेट करो और उस लिस्ट के जो पहले 24 नंबर्स हैं उनका सम फाइंड आउट करो। अब हमें क्या करना है, हमें ये फाइंड आउट करना है कि ये जो ये जो फॉर्मूला दिया गया है इससे जो लिस्ट ऑफ नंबर्स बनेगी क्या वो एक AP सीरीज़ बनती है। सबसे पहली बात देखो, A N is equal to three plus two N दिया गया है, तो इसमें फर्स्ट टर्म फाइंड आउट करने के लिए यानी कि N is equal to one put करूँगा, ठीक है। फर्स्ट टर्म ए वन होगी तो यहाँ से ए वन मेरा कितना आ जाएगा, three plus two into one, N की वैल्यू वन डाली तो ये हो गया फाइव, ठीक है। फिर मैं एक काम करता हूँ, मैं एन टू पुट करके देखता हूँ कि ए टू कितना आता है, तो वो हो जाएगा three plus two into N की वैल्यू टू डाल दी मैंने, ठीक है, एन की वैल्यू अब हमने टू डाली तो ये हो गया मेरे पास सेवन। और एक वैल्यू मैं फिर और फाइंड आउट कर लेता हूँ N is equal to three के लिए, तो ए थ्री कितना आ जाएगा, एन की वैल्यू थ्री डाली तो ये हो जाएगा three plus two into three which is equal to nine, ठीक है। तो अब अगर आप देखो तो ये सीरीज़ मेरे पास एक AP सीरीज़ बन गई, फाइव फिर सेवन फिर नाइन फिर आगे इलेवन आ जाएगा एंड सो ऑन। ये एक AP सीरीज़ बन गई, क्यों, कॉमन डिफरेंस जो है वो सब में टू है, बराबर है कॉमन डिफरेंस। तो अब मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि ये AP सीरीज़ है जिसमें फर्स्ट टर्म यानी कि ए वो है फाइव, फर्स्ट टर्म को हम ए वन भी बोलते हैं और ए भी लिखते हैं। कॉमन डिफरेंस डी वो हो गया seven minus five which is equal to two. और अब हमें क्या करना है कि ये जो AP सीरीज़ है इसकी पहली चौबीस टर्म्स का सम फाइंड आउट करना है, ठीक है, उसका सम यानी कि ये फॉर्मूला लगेगा। तो इस फॉर्मूले में मुझे n चाहिए और n मुझे पता है कितना है, ट्वेंटी फोर, n twenty four है, फर्स्ट ट्वेंटी फोर टर्म्स का सम फाइंड आउट करना है तो n twenty four हो गया। a मुझे पता है, d मुझे पता है, तो अब ये फॉर्मूला यूज़ करके मैं सम निकाल लूँगा। तो मैं यहाँ फॉर्मूला लिख देता हूँ S N is equal to, और अब मैं इसमें S twenty four find out कर लेता हूँ, एन की value twenty four by two into two into A की value five plus N twenty four minus one और डी की वैल्यू कितनी है टू, तो ये कितना हो गया ट्वेल्व इंटू टेन प्लस ये twenty three into two forty six हो गया, तो ये हो जाएगा fifty six into twelve which is equal to six seventy two. So ये रहा मेरा आंसर कि इसकी पहली ट्वेंटी फोर टर्म्स का इस फॉर्मूले से बनने वाली लिस्ट की पहली ट्वेंटी फोर टर्म्स का सम जो है वो है six seventy two. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.